तो गाइस स्वागत है आप सभी को हमारे फिर से एक निव वीडियो में आज है विसकर्मा पूजा और अभी हम जा रहे है कार को धुलाने के लिए और यहाँ पर आने का बाद यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ज़्यादा भीड़ है हमको तो लग रहा है यहाँ पर आज मेरा गाड़ी नहीं दूलाएगा तो अभी यहाँ पर लगएगा मेरा दो घंटा फिलाल हम यहां रुकेंगे नहीं काय कि इतना जयदा मेरा पास टाइ सब तरब से पानी वानी मार देना है और टैर में मतलब चक्का में पानी मार देना है बस और ज्यादा कुछ करना नहीं है फिर पूजा हो जाएगा गाड़ी का फिर बाद में इसको हम बढ़ियां से फिर एक बार धुलवा लेंगे दो-तिन हो जाएगा उपर में मारते फिर यहां से हांस से सापा करते नहीं हो जाएगा उपर से हांस से सापा करना समझा इसे करके कि निचे में पुरा बालू-बालू हो गया है अब तो गाइस इसको काट लिया है अभी कुत्ता अगर ड़क्टा पास लेके चल जा तो पर तिक्कत होई इस लग यह कर देगा समझे नहीं किसा कता यहां पर देख सकते पूरा इसके रेच हो गया है इसके रेच हो गया यह पूरा इस जगा का कहा से आवतर है पूजा करा के पूजा करा के अपने सना कही लिए ना भाई पंडी जी से कराएंगे पंडी जी से कराएंगे करा लिए ना इबुतरू लोग कोन है किसका बेटा बेटी है पिंटू वह बेटी यह बेटा वह बेट पांच मिनट और भी लेट करते तो पंडी जी से भेट नहीं हो पाता ऐसे पंडी जी हम लोगा घेरेलू मतलब पंडी जी हैं घर में आते हैं पूजा ओजा करने के लिए गाइस पंडी जी तूछे लगाएं पीछे लगाएं पीछे लगाएं तो पीछे करके अच्छा अपने से पानी मलवात यह बात में दूला लेंगे तूछा पंडी जी खड़ाम तो दिक्का मारते हैं अलए कि के तो काईश यह साइड जहां पर मतलब मूर्ती बैठाया गया है और यह साइड पे यह दूसरा साल हो रहा पुजा यहां पे हम लों मनаться को हुजाय हो गिया है और आभि मलोग जाएंगे किचड़ी खाने कहा पर जाएंगे लोको सेट आसंश लोको सेट जाएंगे रेल्वे का यह लोग को बुलाया गिया है नाय नी मेरा दोस्त बुलाया है सवानु यह अभी हमको लिए के जाएगा और सवानु रेल्वे में है सोनु का पोस्टिंग रेल्वे में पुरा का माता है यही लड़का तो अभी यही बाइक से जाएंगे हम लोग तो अभी हम लोग आगे हैं लोको सेड में और गाइस खिचडी हमको बहुत ज्यादा पसंद है होच ज्यादा खिचडी खाने के लिए हम खाली मौका ढूंडते रहते हैं कहां मिल जाए बढ़ियां तो यहां का बारे में हम आप लोग को तो ज्यादा कुछ बता नहीं पाएंगे पर यहां पे रेल्वे का काम होता है फिलाल देख सकते हैं हर चक्काव का उसका रखा हुआ है और यहां सामने में एक दम मस्द पंडाल बना हुआ है और इधर में देख सकते हैं आसपास में काफी ज़्यादा चैर भी बैठने के लिए लगा हुआ है एगो बगल में भी भगवान का मूर्ति बष करमा भगवान का और यहां बच्चे लोग देख सकते हैं बहुत और यहां पर हम लोग ले लियें खिचडी और सब्ची नहीं जाते को पुल रहा था कि दूंधा फिले ना कर लेट कर रहा होगा है तो तो अभी खाना पीना खाके आगे हैं और अभी वीडियो को बस इतना तकी रखते हैं और मिलते हैं चैस नेक्स्ट वीडियो में